नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है मेरे नए वीडियो में। और आज हम लोग जा रहे हैं, जो आप लोग सुने होंगे एक स्लोगन आया हुआ, big daddy of SUVs. तो आज हम लोग जा रहे हैं एसयूवी के बड़े पापा से मिलने और इसका एक रिव्यू करेंगे वीडियो बना के और आप लोगों तक पहुंचाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग इसे पूरा ज़रूर थोड़ा सा स्टाइल मार लेते हैं। और उसके बाद ये समझ लीजिए कि ये गाड़ी लगभग 2000 सीसी का उन्नीस सौ संतानवे सीसी पेट्रोल इंजन में है। और गाड़ी का आप देख सकते हैं हेडलाइट और फ्रंट ग्रिल जो नए वाले लोगों के साथ है, और फ्रंट कैमरा भी है इसमें, जो कि 360 डिग्री नहीं है, लेकिन फ्रंट पार्किंग के लिए कैमरा लगा हुआ। और आइए इसके अंदर का फीचर्स हम बता दे रहे हैं। आप देखिए स्टीयरिंग पे आपको ढेर सारा बटन दिखेगा, जैसे कॉकपिट टाइप का बटन दिया हुआ है और काफ़ी प्रीमियम लुक में है इंटीरियर इसका। बहुत ही अब इतने प्राइस में इससे बेहतर कोई आप गाड़ी नहीं देख सकते हैं। वाकई ये big daddy of SUVs हैं। और आप ये देखिए इसका बटन वटन देखिए, नया वाला लोगों के साथ स्टीयरिंग है और ये भी स्टॉप और स्टार्ट बटन के साथ ही होती है। और इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी डिजिटल है और काफ़ी प्रीमियम इस गाड़ी को बनाया गया है। पीछे का आप हाइट देख सकते हैं कि पहले वाले ही हाइट पे है, लेकिन गाड़ी पहले जैसी नहीं है, बिल्कुल ही चेंज है ये गाड़ी। आप समझिए कि एक तरह से हंड्रेड परसेंट चेंज है ये गाड़ी, सिर्फ नाम Scorpio रह गया है। हैंडल वैंडल ग्रिपिंग बहुत ही अच्छी है इसकी। और आप देखिए ये लगभग सिक्स सिक्स इंच फीट के हाइट में है ये, और काफ़ी अच्छा लेग स्पेस है, हैंड रेस्ट भी है इसमें, और सनरूफ के साथ ये आ रही है। जो ये गाड़ी हम लोग देख रहे हैं ये पेट्रोल के जो लग्जरी मॉडल है, जेड एट मॉडल है, इसका जो नाम है वो जेड एट है। और यहाँ से सीट आप ऊपर नीचे कर सकते हैं अपने हाइट के हिसाब से, जो कि पहले सिर्फ फ्रंट सीट में आता था। और बाकी हैंडल वैंडल भी देखिए बहुत ही प्रीमियम है, लग ही नहीं रहा कि हम Scorpio देख रहे हैं। अब इसका एलॉय व्हील देखिए कितना खूबसूरत, बैकलाइट तो किसी गाड़ी का हमें याद दिला रहा है, लेकिन हम नाम नहीं लेंगे। और आप इसका बैचिंग देखिए कितना बड़ा Scorpio N का बैचिंग है। और हैंडल पे थोड़ा सा इसका सिल्वर का काम है, मतलब क्रोम का, और काफ़ी पीछे भी स्पेस है, आप देख सकते हैं। थर्ड रो के बाद भी स्पेस अच्छा है। और इसका भी सीटिंग पोजीशन बढ़िया है थर्ड रो का। आप यहाँ देख सकते हैं थोड़ा सा कट है वो सामान रखने के लिए कि डोर में ना लगे। और एसी वेंट ये पीछे का है जो मतलब सेकंड रो के लिए। और यहाँ एक चार्जर पॉइंट है जो सी टाइप है। यहाँ से आप देखिए कुछ इस तरह से दिखता है ये गाड़ी।
और इसका की तो आप नॉर्मल जो भी mahindra की अभी गाड़ी आ रही है, सबका ऐसा ही है, थार का या X U V seven double O का, सब एक जैसा ही है। गाड़ी बिल्कुल प्रीमियम लुक में है, सनरूफ लग गया है तो Scorpio का वैसे ही नाम हट गया। हम भी बैठ के एक बार चेक कर ले रहे हैं भाई कि कैसा इसका स्पेस है। तो मेरे हाइट पे भी काफ़ी अच्छा स्पेस है। अब हम लोग गाड़ी का एक राउंड ले लेते हैं। देखिए गाड़ी काफ़ी पीछे से भी खूबसूरत दिख रही है। गाड़ी लेने लायक है। अब पाँच तारीख को हम लोग बस इंतज़ार करेंगे। यहाँ देखिए ढेर सारा बटन के साथ आपका और बॉटल होल्डर भी है। ये फ्रंट डोर का है। और आप देखिए गाड़ी में सोनी के स्पीकर बारह लगे हुए हैं और आठ इंच का स्क्रीन है इसमें।
यार बिग डैडी को देख के मज़ा आ गया भैया। कैसा लगा गाड़ी आपको?
गाड़ी तो बहुत ही अच्छी है और गाड़ी में बैठ के जो फील आ रहा है ना, अब वो समझ लीजिए कि वो फीलिंग लीजेंडर और डिफेंडर टाइप की फीलिंग है।
हाँ। हम्म,
और क्योंकि हम लोग तो उन्हीं दो गाड़ी में बैठते हैं ज़्यादा, तो हमको तो फीलिंग वही आई है।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
और बाकी अब ये गाड़ी पाँच तारीख के बाद से बुकिंग स्टार्ट हो जा रही है, पाँच तारीख से ही, और हर शोरूम पे एक तारीख से ये दिखने लगेगी।
हाँ हाँ। जी। हाँ।
हम लोग थोड़ा पहले आ गए थे, पहले हम लोगों को बनाना था और पहले लोगों को दिखाना है, तो पहले आ गए हैं वीडियो बनाने के लिए।
हाँ।
और गाड़ी बहुत अच्छी है, अच्छी मतलब हर उससे हर एंगल से अच्छी है।
हाँ। नो डाउट जितना अभी तक हमने देखा है काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस्ड हैं हम दोनों लोग ही।
बिल्कुल।
भैया लेजेंडर चलाते हैं और कह रहे थे कि भाई मुझे तो लेजेंडर से भी अच्छी लग रही है। क्यों भैया?
हाँ, लीजेंडर से अच्छी लग रही है इसलिए कि लीजेंडर के आधे दाम की गाड़ी और फील करा रही है हमें लीजेंडर की और प्रीमियम, हाँ दोनों चीज़ तो कहीं बेहतर है।
हाँ। जी। प्रीमियम बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
उतना पैसा लगाने से अच्छा है कि आप 20 से 25 के अंदर में ही रहेगी ये गाड़ी।
हाँ। हाँ।
और इसका अगर टॉप एंड वेरिएंट लेते हैं आप, अभी उसका तो जैसे प्राइस का अभी खुलासा नहीं हुआ है, लेकिन वो भी पाँच तारीख को हो जाएगा।
हाँ। हाँ। हाँ।
और ये भी गाड़ी 25 के अंदर में ही रहेगी जो टॉप मॉडल है।
बिल्कुल बिल्कुल। 25 लाख के आसपास ही इसका जो टॉप एंड वेरिएंट होगा डीजल में दोस्तों 25 के आसपास ही रहने वाला है और पेट्रोल तो सस्ता भी होगा।
हाँ तो आसपास ही रहेगी। और वाकई जो mahindra ने एक स्लोगन दिया है कि big daddy of SUVs, तो बिल्कुल सही कहा है कि वाकई वो बड़े पापा हैं सारे एसयूवीज़ की।
हम्म। जी। ये सारे जो आजकल जो ये नकली एसयूवीज घूम रही है ना दोस्तों सड़कों पे कि मैं भी एसयूवी मैं भी एसयूवी तो उनके बिग डैडी आ चुके हैं।
हाँ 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 हाँ। हाँ। हाँ जी बिल्कुल।
यही mahindra के कहने का मतलब था।
और गाड़ी है वैसी, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म।
अभी जो गाड़ी हम लोग देख रहे हैं, जो देखने जा रहे हैं, वो टॉप मॉडल है, पेट्रोल में है।
हाँ। हम्म।
तो आइए उसको देखते हैं कि गाड़ी में क्या-क्या है और हम लोग बाकी आगे बताते हैं आपको लेने लायक है नहीं है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
चलिए आइए।
चलिए।
तो भैया कोई एक फीचर बिग डैडी का बताइए जो आपको बहुत अच्छा लगा हो।
देखिए, बहुत अच्छा लगने वाला तो फीचर बहुत सारा है, लेकिन उसमें भी जो बहुत अच्छा लगा वो उसका साउंड सिस्टम जो है, सोनी के स्पीकर लगे हुए हैं, बारह स्पीकर हैं, और गाड़ी का जो सीटिंग पोजीशन है, सीटिंग पोजीशन और ये दोनों चीज़, मतलब ये दोनों को हम आ, आ, कैसे आपको डिफाइन करके बताएँ कि जब मैं, हाँ, ये आप जब बैठेंगे ना उस गाड़ी में तभी आप समझ पाएंगे।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 ये बैठने के बाद ही पता चलेगा।
बाकी हमारे समझने तो, तो हम बता दिए कि लीजेंडर और डिफेंडर दोनों गाड़ियों के बाद अगर तीसरी कोई गाड़ी बहुत अच्छी हमें लगी वो Scorpio N जो आई है वो गाड़ी है।
हाँ। हम्म। हाँ। तो भैया इतनी तारीफ कर रहे हैं, मुझे लगता है आप बुक भी कराएंगे इसे।
नहीं, हम पाँच तारीख को जितना जल्दी पहुंच सकें mahindra शोरूम हम पहुंचेंगे और उस गाड़ी को बुक कराएंगे, क्योंकि ये गाड़ी अगर अभी हम बुक कराते हैं पाँच को तो ये हमें मिलेगी दिवाली में।
हाँ। हाँ। बिल्कुल। हाँ। हम्म।
दिवाली के पहले जो धनतेरस फेस्टिवल है उसी टाइम ये मिलने वाली है।
हाँ।
तो हम कोशिश करेंगे कि हम आठ नौ बजे mahindra शोरूम पहुंच जाएं <laughs> कि हमारा बुकिंग पहले हो जिस भी शोरूम हम पहुंचते हैं, क्योंकि हम एक एक्सयूवी में थोड़ा लेट किए हैं, मतलब वो गाड़ी बुकिंग दो अक्टूबर से स्टार्ट हुई थी और वो हम अक्टूबर ना हम नवंबर में करा दिए, तो उस गाड़ी का हमें जो डेट मिला है वो मतलब आप लोगों को सुन के थोड़ा आश्चर्य लगेगा कि आप इतना दिन से वेट कर रहे हैं।
हाँ। जी। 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 हम्म।
तो अब हमें लग रहा है अब हम उसका वेट ना करके अब हम Scorpio का वेट करेंगे, क्योंकि वो 2023 बाईस बाईस जनवरी नहीं नहीं फरवरी 2023 में वो गाड़ी हमें मिलने वाली है, तो उसका इंतज़ार हम लगभग डेढ़ साल से कर रहे हैं।
<laughs> वेटिंग चलते रहना चाहिए। जी। वाह। कर रहे हैं।
तो अब उस इंतज़ार को हम यहीं ख़त्म करके और Scorpio को बुक कराएंगे और सबसे पहले बुक कराएंगे कि वो सबसे पहले हमें मिल जाए।
बिल्कुल। हाँ। हाँ।
तो अब तो इसमें कुछ सोचना ही नहीं है। गाड़ी खैर हमें टेस्ट ड्राइव नहीं मिली है, लेकिन हमें टेस्ट ड्राइव का कोई ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि गाड़ी वो आ, हम mahindra ने जिस दिन लॉन्च किया पूरी गाड़ी हम लोग देखे हैं बैठ के, पूरा वीडियो देखे हैं, तो हमें टेस्ट ड्राइव की ज़रूरत नहीं है।
हाँ। हाँ। हाँ।
हम बिना हम ऐसे ही बुक करेंगे, क्योंकि वो गाड़ी जिस प्राइस में आ रही है उस प्राइस में टेस्ट ड्राइव का ज़रूरत नहीं है।
हम ऐसे ही बुक करेंगे। हम्म, जी।
कोरियन कंपनी है नहीं, जर्मन की है नहीं, इंडियन है और हमें पूरा भरोसा है, तो हम तो लेंगे।
इंडियन है, इंडियन। तो दोस्तों आकाश भैया को तो पूरा भरोसा है और ये उठाने वाले हैं Scorpio. मुझे भी अगर बिल्कुल भैया की तरह ही जो उसका साउंड सिस्टम था सुनते ही एकदम मतलब जैसे अगर कहें तो दिमाग हिल गया, बहुत ज़्यादा अमेजिंग साउंड सिस्टम है।
और जो सेकंड रो में जो कैप्टन सीट लगे हुए हैं ना, वो भी ज़बरदस्त हैं।
जी।
आपको लगेगा ही नहीं ना कि ये सेकंड रो की सीट है, आपको लगेगा बिल्कुल जैसे फ्रंट में सारी गाड़ियां जो है ना फ्रंट की सीट को बहुत अच्छा बनाती हैं, लेकिन mahindra ने फ्रंट और बैक जो कि सीट एडजस्टेबल उसमें भी है, हाई लो कर सकते, हाँ हाइट एडजस्टेबल, तो वो हाई लो आप कर सकते हैं, तो वो काफ़ी अच्छा फीचर्स है।
हाँ। हाँ। हाइट एडजस्टेबल, हाँ। हम्म, हम्म, हम्म,
मतलब समझ लीजिए कि जो आपका आगे का सीट है, ड्राइविंग पोजीशन वाला सीट है, वही सेम सीट आपको पीछे भी मिल रहा है।
जी। हम्म।
ऐसा नहीं है कि पीछे जो बैठने वाले हैं उनके में कुछ भाई कटिंग किया गया है।
नहीं नहीं, बिल्कुल बहुत ही प्रीमियम मटेरियल का यूज़ किया गया था और काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल भी थी सीट्स और हाइट भी जैसा भैया बता रहे हैं काफ़ी अच्छा है।
सेम आपको वही। और सोनी का स्पीकर लगा हुआ है। सोनी का स्पीकर हमें लग रहा है ना कि बोस का तो थोड़ा अच्छा है, लेकिन उसका भी इनसे कम नहीं है।
हाँ।
जो साउंड हम लोग सुने हैं,
भैया वो मतलब कभी कई बार होता है कहने के लिए सोनी बोस वगैरह लिख देते हैं लोग, अच्छी साउंड क्वालिटी नहीं होती है, लेकिन इसका तो हम लोग इस एक्सपीरियंस करके आ रहे हैं, बहुत अच्छा है।
ट्यूनिंग है नहीं, सब कुछ होता है ना कि आप बहुत अच्छा साउंड सिस्टम अगर लगवा लिए और उसका अच्छा कोई टेक्नीशियन उसका ट्यून नहीं किया तो वो लगाने का कोई मतलब नहीं है।
हाँ हाँ। बिल्कुल हाँ। हम्म।
तो वैसे ही सारी गाड़ियों में है, अगर ट्यूनिंग अच्छी नहीं है सारे स्पीकर्स की, क्योंकि होता क्या है ना कि एक स्पीकर का अगर ट्यून गड़बड़ हो जाए, बारह स्पीकर में से किसी एक में ज़्यादा आवाज़ आने लगे तो पूरा सिस्टम ख़राब है।
हाँ बिल्कुल सही बात है तो। हम्म। हाँ। तो सबको ख़राब कर देगा वो।
हाँ तो वही चीज़ है, अगर सोनी अपना स्पीकर बनाई है तो सोनी बहुत ख़राब कंपनी तो है नहीं, तो सोनी का भी स्पीकर वैसा ही है जैसे आप बोस का और जे बी एल का देखते हैं तो जे बी एल तो हमें बहुत ही मतलब घटिया टाइप का लगा, क्योंकि हमें लीजेंडर का हम देखे हैं ना, लीजेंडर का साउंड एकदम बेकार है।
हम्म। नहीं नहीं। हाँ। ये तो भैया मैं भी एग्री करूंगा, जेबीएल का साउंड क्वालिटी जो स्पेशली जो लेजेंडर फॉर्चुनर और लेजेंडर में दिया हुआ है इन्होंने, बेस जो है उतना पंची नहीं प्रोवाइड करता है वो।
नहीं नहीं।
अगर आप बेसेड हैं जैसा कि हम लोग हैं तो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा फॉर्चुनर के साउंड में।
और इस गाड़ी में भी जिसमें हम लोग बैठे हैं, ये भी गाड़ी सरप्राइज है, ये इसका भी वीडियो बहुत जल्दी बनने वाली है।
जी। अरे ये तो बहुत बड़ा सरप्राइज़ है, ये तो अभी रिवील नहीं करेंगे हम लोग इसकी जो है वीडियो बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगी।
हाँ ये जितना, हाँ हाँ बिल्कुल।
गाड़ी ये भी घर ही आ रही है।
चैनल पे बने रहें और हम लोगों का चैनल सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि कोई भी गाड़ी हम लोगों से बच के जाने वाली नहीं है।
जी। नहीं नहीं, ये गाड़ी जिसमें हम बैठे हैं भाई ये भी एक सरप्राइज़ है और ये गाड़ी भी घर पे ही आ रही है आकाश भैया के, तो इसकी भी वीडियो आपको बहुत जल्द फुल डिटेल रिव्यू सब कुछ इसका करेंगे। तो आप लोग चैनल से जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को लाइक करते रहिए दोस्तों।
इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें और जो आपके दोस्त मित्र हैं जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ आप उन्हें भी शेयर करें और उनसे एक बार रिक्वेस्ट करें कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
जी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much.